तवांग घाटी में भारत और चीन के सैनिकों के बीच हुई झड़प के मामले पर सदन में हंगामा जारी है। इस पर ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh है। Sanjay ji, लगातार सदन के अंदर जो झड़प हुई है चीन, चीनी सेना और भारत सेना के बीच में, उसको लेकर हंगामा जारी है। आज आप लोग सदन चलने नहीं दे रहे हैं और अब आम आदमी पार्टी की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि जो चीनी सामान है अब उसका भी बहिष्कार होना चाहिए।
देखिए, आज भी मैंने सदन में नोटिस दिया है जीरो आवर का कि इस मुद्दे पर बोलने दिया जाए। सवाल यह है कि पहले डोकलाम, फिर गलवान और अब तवांग, इन घटनाओं पर हमारी सेना के ऊपर हमें गर्व है, हमारे जवानों पर हमें गर्व है, उनकी शौर्य और उनकी वीरता पे गर्व है। उन्होंने अपनी शहादत देके भी भारत की सीमा की सुरक्षा की। लेकिन हमारे भारत के आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी क्या कर रहे हैं? पूरी दुनिया में क्लीन चिट घूम देते हैं घूम घूम के चीन को, और चीन का राष्ट्रपति उन्हीं की वीडियो दिखाता है पूरी दुनिया को। देखो तो भारत के प्रधानमंत्री खुद ही कह रहे हैं कुछ नहीं हुआ। तो सवाल यह है कि अगर कुछ नहीं हुआ तो हमारे 20 जवानों की शहादत कैसे हो गई? अगर कुछ नहीं हुआ तो ये मुठभेड़ आपस में कैसे हो गई? अगर कुछ नहीं हुआ तो चीन बार-बार घुसपैठ क्यों कर रहा है? इस पे कौन बोलेगा, कौन जवाब देगा? इसका एक ही कारण है, मोदी जी के मित्रों का व्यापारिक हित चीन के साथ जुड़ा हुआ है और उनके व्यापारिक हितों की रक्षा के लिए वो भारत की सीमा की सुरक्षा के साथ समझौता कर रहे हैं। और ये बात ऑन रिकॉर्ड में कह रहा हूं, गलवान की घटना के बाद भारत के प्रधानमंत्री और भारत की सरकार ने कहा था हम तमाम आर्थिक प्रतिबंध लगाएंगे चीन के ऊपर। हकीकत क्या है? 97 बिलियन डॉलर चीन से हमारा आयात बढ़ा है 31 प्रतिशत, 31 परसेंट। 97 बिलियन डॉलर का आयात है, 31 प्रतिशत गलवान के पहले के मुकाबले हमारा आयात बढ़ा। हमारा निर्यात 37 प्रतिशत कम हुआ है। यानी हम अपने दुश्मन देश को हजारों लाखों करोड़ रुपए भारत से कमवा रही है मोदी जी की सरकार की, और टैंक बनाओ, और तोपें बनाओ, और मिसाइल बनाओ, इसलिए आप देश के प्रधानमंत्री बने। डोंगफांग नाम की एक ब्लैकलिस्टेड कंपनी है, उसको आपने स्मार्ट मीटर का ठेका दे दिया कि कश्मीरियों का डेटा इकट्ठा करो। आपने धौलौरा के अंदर गुजरात में तिरालीस हजार करोड़ रुपए का एमयू साइन किया चीन के साथ। तो आप अपने किन पूंजीपति मित्रों के व्यापारिक हित की रक्षा के लिए चीन के मामले में खामोश हैं, नहीं बोल रहे हैं, जवाब नहीं दे रहे हैं? यह बताना चाहिए प्रधानमंत्री जी को।
लेकिन इस पूरी घटना के बाद सरकार ने सदन के अंदर अपना पक्ष रखा, अपना जवाब रखा, लेकिन बावजूद उसके सदन की कार्रवाई जो है वो नहीं चलने दी जा रही है।
देखिए, इस पे बहस होनी चाहिए, इस पे एक सार्थक चर्चा होनी चाहिए और जो विषय मैंने उठाया, इन सारे सवालों का जवाब सरकार को देना चाहिए। वो कौन-कौन से मोदी जी के मित्र हैं जिनके व्यापार चीन से बढ़ाने के लिए भारत की सीमा की सुरक्षा के साथ मोदी जी समझौता कर रहे हैं।
आम आदमी पार्टी इस बात पर अड़ी रहेगी कि क्या जो चीनी सामान है उसका बहिष्कार होना चाहिए, क्योंकि अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट किया।
हमारे हमारे मुख्यमंत्री जी ने इस इस बात के लिए अपील की है। और दूसरी बात यह है कि आ, आ, उस दिशा में कोई प्रयास इन्होंने किया हो तो बताएँ। आप ड्रामे करते घूम रहे हो। आपने पीएम केयर्स में सैकड़ों करोड़ का चंदा चीन की ब्लैक लिस्टेड कंपनी से लिया है। यह काम है भारत के प्रधानमंत्री का। अरे कोरोना काल में तो वैसे ही देश के लोगों ने दिल खोल के आपको चंदा दिया। आपसे आप, आप आपका चंदा नहीं उससे पेट भर रहा है, आप चीन से चंदा ले रहे हैं अपने पीएम केयर्स में। तो इन सारे बातों का जवाब देना चाहिए प्रधानमंत्री जी को।
संजय जी, एक सवाल दिल्ली से है। आ, कल एक दर्दनाक घटना सामने आई जहां एक लड़की के ऊपर एसिड अटैक किया गया। अब एसिड लगातार ही कहा जा रहा है कि पूरे देश में बैन है, बावजूद इतनी आसानी से दिल्ली में मिल रहा है और इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं।
देखिए, जब से गृह मंत्री अमित शाह जी के हाथों में दिल्ली की कानून व्यवस्था है, एक नहीं अनेक घटनाओं को उठाकर देख लीजिए, दिल्ली की सड़कें गैंग वार की गवाह बनी हैं। दिल्ली की सड़कों पर हत्याएं हुई हैं, बलात्कार की घटनाएं हुई हैं, कोर्ट के अंदर हत्याएं हुई हैं, यहां पर छात्रों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया है। दिल्ली तमाम अपराधों का गवाह बना है। और यह घटना दिल दहला देने वाली जो कल हुई है कि एक लड़की के ऊपर एसिड अटैक हो रहा है, जबकि सुप्रीम कोर्ट का प्रतिबंध है बावजूद इसके। तो मैं तो गृह मंत्री जी से कहना चाहूंगा कि अगर आप विधायकों की खरीद फरोख्त से फुर्सत आपको मिल गई हो तो थोड़ा ध्यान दिल्ली की कानून व्यवस्था पर भी दीजिए।
ठीक है, धन्यवाद। तो ये Sanjay Singh थे जिन्होंने कहा कि तवांग का जो मामला है उसको लेकर विस्तार रूप से सदन के अंदर चर्चा होनी चाहिए और आम आदमी पार्टी लगातार इस बात की मांग कर रही है कि जो चीनी सामान है उसका बहिष्कार होना चाहिए और केंद्र सरकार को इस पर रोक लगाना चाहिए। नई दिल्ली से कैमरा पर्सन कालीकांत झा के साथ अमित पांडे, News24.
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.